नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जो jssc cgl का सिलेबस दिया गया है khortha language paper का, उसमें एक बुक पढ़ना है दोस्तों, सोंध माटी। उसमें इस बुक में दोस्तों कहानी और कविता का संग्रह दिया गया है। तो आज की इस वीडियो में हम सोंध माटी से रिलेटेड जितने भी कहानी है इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक एक करके, और सोंध माटी से रिलेटेड किस तरह के प्रश्न आपके khortha language paper में पूछे जाने की संभावना है, उन सारे प्रश्नों को भी हम mcq के रूप में देखने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो khortha language paper से स्टडी करने के लिए दोस्तों ये आप इस चैनल से ज़रूर ही जुड़ें और आप इस चैनल को ज़रूर ही सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों हम इस बुक के बारे में देखते हैं कि सोंध माटी बुक में इसके रचनाकार कौन है और इनसे संबंधित किस तरह के प्रश्न पूछे जा सकने की संभावना है। सबसे पहला दोस्तों आपको ये प्रश्न में पूछा जाता है कि सोंध माटी ये किस तरह का बुक है। तो दोस्तों सोंध माटी जो बुक है इसमें आपका कहानी और कविता दोनों का संग्रह दिया गया है। इस बुक की बात करें दोस्तों तो इसका रचनाकार जो है सो ये प्रोफेसर विनोद कुमार के द्वारा किया गया है। और जो प्रोफेसर विनोद कुमार है दोस्तों ये प्राध्यापक रहे थे रांची कॉलेज रांची के। इनका जन्म आपका 1961 ईस्वी में हुआ था। और जन्म स्थल कहाँ पे हुआ था तो डॉक्टर विनोद कुमार का जन्म आपका दारू एक जगह है दोस्तों झुमरा में, ये आपका जिला हजारीबाग के अंतर्गत आता है, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। पिता की बात करें तो इनके पिता के नाम था दोस्तों मथुरा प्रसाद। पुस्तक का प्रकाशन है दोस्तों, इस पूछा जाए कि सोंध माटी बुक का प्रथम प्रकाशन कब किया गया था तो 1990 ईस्वी में इसका पहला प्रकाशन किया गया था और दूसरा पर इस बुक का पब्लिकेशन दोस्तों 2017 ईस्वी में किया गया था। अगला प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों, सोंध माटी जो बुक है ये इसके प्रकाशक कौन है, इस बुक का जो प्रकाशन किसके द्वारा किया जाता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। ये दोस्तों आपका जनजातीय भाषा एकेडमी झारखंड रांची के द्वारा इसका आपका प्रकाशन किया गया है। इस बुक में दोस्तों टोटल 10 कहानियाँ दिए गए हैं और 31 कविताएं शामिल है। तो आपको ये भी ध्यान में रखना है दोस्तों, इसमें पूछे जाते हैं कि सोंध माटी बुक जो है कविता और कहानियों का जो संग्रह है इसमें टोटल कितनी कहानियाँ दिया गया है, तो टोटल इसमें 10 कहानियाँ दिया गया है दोस्तों। और टोटल इसमें कविताओं की संख्या बात करें तो 31 कविताओं का संग्रह इस बुक में दिया गया है। आगे हम देख लेते हैं दोस्तों कि और मुख्य इंपॉर्टेंट बात दोस्तों कि इस जो ये बुक है सोंध माटी बुक, इसमें जो सिर्फ कहानियाँ ही पढ़ने, कविता वाले पोर्शन हमको इस सिलेबस में नहीं दिया गया है। तो सोंध माटी बुक के हम कहानियाँ ही इस वीडियो में देखने वाले हैं। टोटल जो 10 कहानियाँ दोस्तों, इसके जो शीर्षक होने वाले हैं दसों कहानियाँ को, इसको भी आपको ध्यान में रखने हैं। आपको 4 ऑप्शन दे दिए जाते हैं दोस्तों प्रश्न में और पूछे जाते हैं कि जो ये कहानी है ये किस बुक से लिया गया है, तो आपको ये भी ध्यान में रखना है कि कहानियों के टाइटल आप भी आपको ध्यान में रखने हैं। तो टोटल 10 कहानियों का जो शीर्षक है दोस्तों ये आपका एक एक करके मैं आपके स्क्रीन पे बता दिख रहा होगा दोस्तों। पहला कहानी जो इस बुक का जो दोस्तों पहला कहानी है ये उबार नाम से दिया गया है।
दूसरा कहानी का टाइटल दोस्तों जिंदगी डोयानी है। तीसरा कहानी आपका धुआं और धंधा है। चौथा माई के लोर, पांचवा अजवायर भौजिक बेड़ाइल चेंगा और छठा जो कहानी है दोस्तों ये दो पहला जोंडरा। सातवां कहानी का नाम है दोस्तों आपका ओद दीदा। आठवां कहानी का नाम है आपका मलकी बहू। नौवां कहानी का नाम है दोस्तों शीर्षक इस बुक में आपका भीतर बाहर। और 10वां लास्ट अंतिम कहानी है दोस्तों इस बुक का तो 10। तो प्रश्न इस तरह से पूछे जाते हैं दोस्तों। तो ये सोंध माटी कहानी और कविता जो संग्रह बुक है इसमें पहला कहानी का टाइटल क्या है, पहला कहानी का आपका शीर्षक पूछ लिया जाता है तो उबार हो जाएगा। अंतिम कहानी का शीर्षक पूछ लिया जाएगा तो ये हुब हो जाएगा। इस तरह के प्रश्न भी पूछे जाते हैं। तो दोस्तों हम आइए एक एक करके इस कहानियों को जो संक्षिप्त परिचय दोस्तों शॉर्ट स्टोरी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि आखिर इन कहानियों को किस तरह के से इसको इनमें बताया गया है। तो हम जो हमारा इस वीडियो का जो पहला कहानी होने वाला है ये उबार। आइए हम उबार के बारे में पढ़ते हैं। इसमें जो मुख्य पात्र होने वाला दोस्तों उबार कहानी में ये आपका झबरू और उसका बेटा बिहारी का कहानी है। मतलब जो इसका इस कहानी का जो मुख्य पात्र है ये झबरू है और उनका बेटा का नाम क्या है तो बिहारी है। कहानी का सार है दोस्तों कि बिहारी के जन्म के समय उसकी दादी ने खुश होकर कहा था कि यह पुलिस इंस्पेक्टर बनेगा। यानी कि जो झबरू की माँ थी, यानी कि बिहारी की दादी, जब बिहारी का जो दोस्तों जब जब जन्म हुआ था तो उसकी दादी ने खुश होकर कहा था कि यह बिहारी जो है सो आप बड़ा होके पुलिस इंस्पेक्टर बनेगा। दिवंगत माँ की इच्छा को पूरा करने के लिए गरीब किसान झबरू बिहारी को पढ़ा लिखाने में एड़ी चोटी का जोर कर देता है। यानी कि जब उसकी माँ ने, झबरू की माँ ने बिहारी के बारे में कहा कि वह बड़ा होकर पुलिस इंस्पेक्टर बनेगा, तो झबरू उनकी माँ की बातों को सच करने के लिए दोस्तों दिन रात मेहनत करने लगा, पर गरीबी आड़े आती रही। झबरू दोस्तों ये काफ़ी गरीब किसान था। काफ़ी अच्छे अंक से मैट्रिक पास होने के बाद भी बिहारी की पढ़ाई एक साल तक रुक जाती है। जब बिहारी मैट्रिक पास हो जाता है दोस्तों तो गरीबी के कारण आगे पैसे की दिक्कत होने के कारण दोस्तों उसकी पढ़ाई एक साल के लिए रुक जाती है। यानी कि दोस्तों मैट्रिक के बाद कितने सालों के लिए उसकी पढ़ाई रुक जाती है, तो एक सालों के लिए बिहारी की पढ़ाई एक सालों के लिए बाधित हो जाती है, यानी कि रुक जाती है। कड़ी मेहनत से उपजी आलू की फसल बेचकर बिहारी को कॉलेज में नाम लिखवाना चाहता है। दोस्तों जो झबरू है, बिहारी के पिता जो है झबरू, ये जब उसकी पढ़ाई बाधित हो जाती है तो वह सोचता है कि कड़ी मेहनत से आलू की फसल को बेचकर बिहारी का जो नाम है दोस्तों ये कॉलेज में लिखवाना चाहता है कि आलू के फसल से जो पैसे होंगे दोस्तों उसको बेच के उससे अपने बेटे बिहारी को कॉलेज में एडमिशन करा देना चाहता है झबरू। पर गांव के गणेश बाबू और महेश बाबू जैसे दुष्ट दबंग लोग अपने बेटों से आगे बिहारी को बढ़ने देना नहीं चाहते थे।
जो झबरू और बिहारी के जो गांव के दो लोग थे, गणेश बाबू और महेश बाबू, ये दोनों दो दबंग किस्म के आदमी थे। वे चाहते थे कि मेरे बेटे से आगे और जो बिहारी है आगे पढ़ना देने नहीं चाहते थे। वे दबंग किस्म के आदमी थे, तो वे किसी को बढ़ते हुए, तरक्की करते हुए नहीं देख सकते थे, इसलिए वे गांव में लोगों को परेशान किया करते थे। वे झबरू के मवेशियों को रात के समय खोलकर दूसरे के गेहूं के खेत में हेला मतलब उसको घुसा देते थे। दोस्तों ये क्या करते थे गणेश बाबू और महेश बाबू, ये झबरू के मवेशी को दोस्तों एक दिन दूसरे के गेहूं के खेतों में भी घुसा दिया करते थे, ताकि इससे जो परेशानी होता था झबरू को काफ़ी सारी परेशानियों को सामना करना पड़ता था। इसके लिए पंचायत में झबरू को हर्जाना और जुर्माना भरना पड़ता था। इसके लिए जो झबरू को जब दूसरे के फसल को खा जाया करते थे उसके जानवर, जब गणेश बाबू और महेश बाबू इस तरह से उसके जानवरों को दूसरे के खेतों में घुसा दिया करते थे, तो उसे फसल का नुकसान को आपका भरपाई झबरू के द्वारा करना पड़ता था। फिर भी झबरू और उसकी पत्नी हिम्मत नहीं हारते थे। इतना होने के बावजूद भी झबरू और उसकी पत्नी हिम्मत नहीं हारते थे। इतना होने के बावजूद भी अपने बेटे बिहारी को आगे की पढ़ाई करवाना चाहते थे। जमीन जायदाद बेचकर अपने भूखे रहकर भी बिहारी की पढ़ाई का साधन जुटाते थे। जमीन जायदाद बेचकर अपने भूखे रहने के बाद भी बिहारी की पढ़ाई का साधन जुटाते थे। बिहारी आखिर पुलिस इंस्पेक्टर बन जाता है। लास्ट में दोस्तों बिहारी जो है सो कहानी के अंत में बिहारी पुलिस इंस्पेक्टर बन जाता है और अपनी दादी के आशीर्वाद और माँ बाप के सपने को साकार करता है। इस बीच झबरू बिहारी बीमारी से मर जाता है। जो उसी बीच जब पुलिस इंस्पेक्टर बना रहता है, जब फाइनल बनता है दोस्तों, उससे पहले ही झबरू की मृत्यु हो जाती है, पर बिहारी को अपने ख़ानदान को उबार देता है। तो कहानी के लास्ट में दोस्तों कि झबरू जो है सो अपने मर कर दोस्तों मेहनत करके अपने बेटे को उबार देता है, यानी कि उसको तरक्की पे तक पहुंचा देता है। ये कहानी का लास्ट आपका शीर्षक हुआ दोस्तों, उबार कहानी का पूरा समरी रहा। तो एक बार हम कहानी को फिर से देख लेते हैं, जो जो मेन मेन पॉइंट आपके बन सकते हैं क्वेश्चन, कि उबार कहानी का जो है दोस्तों ये सोंध माटी बुक से लिया गया है। इस कहानी के मुख्य पात्र जो है दोस्तों ये झबरू है और उसके बेटे का नाम क्या है तो बिहारी है। बिहारी को उसकी दादी ने जन्म के समय ही में ही बोला था कि उसकी जो है बिहारी बड़ा होके पुलिस इंस्पेक्टर बनेगा। इसको पुलिस इंस्पेक्टर बनाने के लिए झबरू दिन रात मेहनत करता है। आलू की फसल बेचकर बिहारी को कॉलेज में नाम एडमिशन करवाना चाहता है। गणेश बाबू और महेश बाबू दबंग किस्म के आदमी थे जो दूसरों को तरक्की करना नहीं देना चाहते थे। पंचायत बैठता है और गेहूं के खेत में उसके जानवरों को जब फसल खा जाती है तो उसको हर्जाना झबरू के द्वारा चुकाना पड़ता है। फिर भी वह अपने बेटे को आगे पढ़ाता लिखाता है और लास्ट में आपका बिहारी इंस्पेक्टर बन जाता है। दादी के आशीर्वाद और माँ बाप के सपने को साकार करता है और झबरू जो है सही बीमारी के कारण उसकी मृत्यु हो जाती है। आइए हम देख लेते हैं अगला कहानी, जो दूसरा कहानी है इस वीडियो का, जिनगीक डोयानी।
इस कहानी का दो भी, इसमें भी आपके मुख्य पात्र कौन कौन है, तो जंगली और उसकी माँ। तो जिनगी के डोयानी के जो मुख्य पात्र होने वाले हैं तो ये जंगली है और उसकी माँ। आइए हम कहानी के सार के बारे में जानते हैं। जंगली नाम का ग्रामीण युवक शिक्षित बेरोजगारी का देश झेल रहा है। दंश मतलब जंगली नाम का एक ग्रामीण युवक है जो पढ़ा लिखा होने के बावजूद भी काफ़ी बेरोजगार बेरोजगारी का वह दर्द झेल रहा है। तमाम कोशिशों के बावजूद उसे कहीं नौकरी नसीब नहीं होती है। वह घर बाहर सब जगह अपमानित होता है। जंगली बचपन में ही बाप का टूअर हो गया था, यानी कि जब बच, बच्चा था जंगली, जब बच्चा था, छोटा था, उसी समय उसके पिता की मृत्यु हो गई थी। माँ ने बड़ी कठिनाइयों से इसे पाला पोसा और गहने जेवर बेच के पढ़ाया लिखाया था। माँ ने ही उसे पाला पोसा और अपने जेवर गहने बेचकर जंगली को पढ़ाया लिखाया। पर योग्यता अनुरूप, यानी कि जितनी योग्यता था जंगली के पास, उसके योग्यता के अनुसार उसे कहीं भी काम नहीं मिल रहा था, जिससे वह काफ़ी हताश था। बड़े भाइयों से वह वह हमेशा प्रताड़ित होता रहता था। बड़े भाई जो थे जंगली के, उससे जो बड़े भाई थे वे हमेशा जंगली को प्रताड़ित प्रताड़ित और परेशान कर किया करते थे। भाभियाँ उनके साथ नौकरों जैसा व्यवहार करती थी। उनकी जो भाभियाँ थी वो भी जंगली के साथ नौकरों जैसा व्यवहार किया करती थी। उम्र गुजर रही थी, बाल पकने लगे थे, पर शादी नहीं हो रही थी। गांव के लड़के उसे बूढ़ा दा कहकर उपहास कराते थे। जंगली जब एक जब उसको रोजगार नहीं मिल रहा था, उसकी उम्र भी बढ़ती जा रही थी, तो गांव के लोग उसे, गांव के बच्चे हैं, उसे बूढ़ा दा कहकर उसके मजाक उड़ाया करते थे। सहपाठी की शादी के नौता में खाली हाथ जाने से वहाँ भी सहपाठी से उपेक्षा और अपमान सहना पड़ता था। जब जंगली अपने एक दोस्त के शादी में जाता है तो वहाँ कोई उपहार नहीं लेकर जाता, क्योंकि बेरोजगार है, तो उसके पास कोई साधन नहीं था कि वो अपने दोस्त के लिए कुछ गिफ्ट लेके जा सके, तो वहाँ भी जंगली को अपमानित किया जाता है, तो अपमान काफ़ी सहना पड़ता है। जंगली की माँ की दशा पर काफ़ी चिंतित थी। जो उसकी माँ थी वो जंगली की इस दशा को देखे उससे काफ़ी चिंतित थी और लाचार थी, तो वह कुछ कर भी नहीं सकती थी। माँ आखिर में जंगली को अपनी जमा पूंजी सौ रुपये दे के कुछ बिजनेस करने की सलाह देकर अंतिम सांस ले लेती है। जब वह अपने बेटे जंगली को इस तरह से लाचार मतलब परेशान देखती थी, तो उसकी माँ ने आखिरकार इस कहानी के अंत में सौ रुपये देती है और कुछ बिजनेस करने की सलाह दे के उसकी भी माँ की मृत्यु हो जाती है। तो दोस्तों ये रहा आपका जंगली जो दूसरा कहानी है सोंध माटी बुक का जिंदगी डोयानी। इसके जो मुख्य पात्र होने थे आपके जंगली और उसकी माँ। ये आपका जंगली का एक बेरोजगारी, शिक्षित बेरोजगार लड़का रहता है, उसकी कहानी दिया गया है। उसकी माँ दोस्तों लास्ट में, कहानी के लास्ट में दोस्तों सौ रुपये उसको जंगली को देती है और कुछ बिजनेस करने का सलाह देती है। तो इस तरह से प्रश्न पूछे जा सकते हैं आपकी ज़िंदगी के डोयानी से। आइए हम अगले प्रश्न के चलते हैं दोस्तों। जो दूसरा तीसरा जो कहानी है इस बुक का, सोंध माटी बुक का, इस कहानी का नाम है आपका धुआं और धंधा। इसके जो मुख्य पात्र होने वाले हैं ये डॉक्टर नारायण और उसका कंपाउंडर होने वाला है किसुन। तो मुख्य पात्र का नाम क्या है दोस्तों? एक डॉक्टर रहता है नारायण और उसका जो कंपाउंडर रहता है उसका नाम क्या रहता है? किसुन। आइए हम इस, इस कहानी का सार को समझते हैं। डॉक्टर नारायण एक संवेदनशील डॉक्टर है। उन, उनके दिल में गरीबों के प्रति काफ़ी सहानुभूति है। गरीबी, गरीबों की सेवा सहयोग को वे अपना धर्म समझते हैं। जो डॉक्टर नारायण है दोस्तों ये काफ़ी संवेदनशील डॉक्टर है। उसके दिल में दोस्तों गरीबों के प्रति काफ़ी सहानुभूति है और गरीबों की सेवा हमेशा करता रहता है। पर उसका जो कंपाउंडर है किसुन, वो बड़ा खड़ूस किस्म का आदमी है। क्लिनिक में आए कोढ़ी भिखारी के साथ बड़ा बुरा बर्ताव करता है। जब दोस्तों जब क्लिनिक में डॉक्टर नारायण और कंपाउंडर एक दिन बैठे रहते हैं तो उसके क्लिनिक में दोस्तों एक भिखारी आता है जिसको कोढ़ की बीमारी रहता है, तो वो थोड़ा सा गंदा दिखता है। तो जब वो वहाँ पे आता है तो उसका कंपाउंडर उसको डांट के खड़ूस के टाइप के उसको भगा देता है। तो वही काफ़ी बुरा बर्ताव करता है किसुन कंपाउंडर उन भिखारियों के साथ। डॉक्टर नारायण अपने कंपाउंडर के व्यवहार से काफ़ी दुखी था। जब उसके यह व्यवहार को देखता था किसुन का व्यवहार को, तो डॉक्टर नारायण जो था ये अपने कंपाउंडर के व्यवहार से काफ़ी दुखी रहता था। वे उसे खरी खोटी सुनाता था, डॉक्टर उसे काफ़ी डांटता था। उस रात डॉक्टर साहब को नींद नहीं आती है। जब किसुन जो भिखारी को डांट के भगा देता है तो डॉक्टर नारायण जब रात को अपने घर पे सोया रहता है तो उसको उस बात से काफ़ी उसको नींद नहीं आता, काफ़ी परेशान रहता है। वे समाज में फैली आर्थिक विषमता और परिस्थिति के मारे भिखारियों की दशा पे समाज के रवैये के विषय में सोचता रहता है। सोचते हुए सुबह कर देता है। सुबह बाहर निकलते ही दरवाजे पर वही कोढ़िया भिखारी खड़े मिलते हैं, पर डॉक्टर नारायण खींचते नहीं हैं, डॉक्टर नारायण उसे चिढ़ते नहीं हैं और सहज सहानुभूति भाव से उन्हें लेते हैं। तो दोस्तों ये आपका तीसरा कहानी था आपका सोंध माटी बुक का धुआं और धंधा। इसमें जो मुख्य पात्र होने वाला है नारायण और उसका कंपाउंडर, कंपाउंडर का नाम रहता है किसुन। दोनों एक दिन जब क्लिनिक में रहते हैं तो एक भिखारी आता है कोढ़ जिसकी बीमारी रहती है, तो उसका जो किसुन रहता है उसको डांट के भगा देता है। तो इसको इस व्यवहार को देख के डॉक्टर नारायण काफ़ी उससे परेशान होता है और उसको काफ़ी दुखी होता है। तो इस बात को लेकर किशन को काफ़ी खरी खोटी सुनाता भी है और उस रात को काफ़ी चिंतित रहता है। लेकिन जब अगली सुबह होता है तो वह भिखारी उसके दरवाजे पर खड़ा रहता है और डॉक्टर उसको भिखारी को भगाता नहीं है और उनकी मतलब उनकी कुछ मदद करता है पैसे देके। ये आपका टोटल तीसरी कहानी धुआं और धंधा का पूरा समरी रहा। आइए हम इस बुक के चौथे कहानी की ओर चलते हैं। चौथा कहानी होने वाला है आपका माय के लोर। इस कहानी का जो मुख्य पात्र होने वाला है उनका नाम है आपका सुरजा और उनकी माँ।
तो मेन तो यही रहते हैं दोस्तों, मेन प्रश्न तो यहीं से पूछे जाते हैं कि जो माय के लोर कहानी है ये किस बुक से लिए गए हैं, तो सोंध माटी बुक से लिए गए हैं। इस कहानी का मुख्य पात्र कौन कौन होते हैं, तो सुरजा और उनकी माँ। इस तरह के ही प्रश्न आपके khortha लैंग्वेज कहानियों से बेसिकली पूछे जाते हैं। आइए हम इस माय के लोर कहानी का आपका कहानी का सार जानते हैं। जवान सुरजा की ज़िंदगी गरीबी में बीत रही है। खजूर की छप्पर वाली झोपड़ी में अपनी माँ और पत्नी के साथ रहता है। उसका 1.5-2 साल का एक नन्हा सा बच्चा नरेना भी रहता है। तो दोस्तों सुरजा और उसकी माँ, जो नन्हा सा बच्चा क्या रहता है आपका, उस बच्चे का नाम क्या रहता है, नरेना रहता है। बाप जमींदार गिरिजा बाबू के घर खटते खटते मर गया। जो सुरजा है दोस्तों, उसका जो पिता है, नरेना के पिता, एक जमींदार गिरजा बाबू के यहाँ पे मजदूरी करते करते मर गया। पेट पालने के सिवा कुछ नहीं कर पाया था। सुरजा की पढ़ाई लिखाई भी नहीं हो पाई थी। सुरजा अपनी दशा को सुधारने के लिए चिंतित था। परदेश जाकर मजदूरी करने वाले अपने गांव के साथियों की सुधरती आर्थिक दशा और चमक दमक देखकर वह भी परदेश जाकर पैसा कमाना चाहता था। गिरजा बाबू के यहाँ काम करने से इनकार करता है। माँ के लाख समझाने के बावजूद वह अपनी पत्नी और बच्चों को लेकर कलकत्ता चला जाता है। माँ दहाड़े मार रोती रहती है। तो ये आपका मुख्य कहानी का सार रहा माय के लोर। इसमें बेसिकली आपका बताया गया दोस्तों, जो सुरजा और उसकी माँ रहती है, तो सुरजा का एक बेटा रहता है नरेना। तो जो सुरजा के पिता रहता है दोस्तों, ये जमींदार गिरजा बाबू के यहाँ दिन रात उनके यहाँ मजदूरी करते करते खट के मर गए और उनके लिए, सुरजा के लिए और अपने परिवार के लिए कुछ कर नहीं पाए। तो सुरजा को भी आपका गिरजा बाबू के यहाँ पे काम करने के लिए लगा दिया गया था और वह भी अपने गिरजा बाबू के, जमींदार गिरजा बाबू के यहाँ पे काम करने लगा था। लेकिन वहाँ पे वह देख रहा था कि उसकी कोई तरक्की नहीं हो रही थी, अपना बेटे और पत्नी माँ के लिए कुछ नहीं कर पा रहा था सुरजा। तो इससे परेशान होकर सुरजा जो है वह भी परदेश मतलब बाहर जाके काम करने का फैसला लेता है ताकि अपने परिवार को अच्छी ज़िंदगी दे सके। तो वह एक दिन फैसला लेता है गिरजा बाबू के काम को छोड़ देने के कि गिरजा बाबू के कि यहाँ हम काम नहीं करेंगे और जाके बाहर काम करेंगे। तो वो कहाँ जाने के लिए सोचता है, तो कलकत्ता जाने के लिए सोचता है। जब यह बात उसकी माँ को पता चलता है कि वह उसका बेटा अब उसके साथ यहाँ गाँव में रह के गिरजा बाबू के यहाँ पे काम करने नहीं जाएगा, उसको यहाँ छोड़ देगा, तो उसकी माँ इस बात को सुन के काफ़ी दुख होती है। और उसका बेटा जब कलकत्ता जाने लगता है तो उसकी इस के कारण उसकी माँ काफ़ी रोने लगती है। इसीलिए इस कहानी का टाइटल पड़ा है माय के लोर। इस कहानी का मुख्य पात्र है आपका सुरजा, उसकी माँ। सुरजा के बेटे का नाम रहता है नरेना और जो जमींदार रहता है उसका नाम रहता है गिरिजा बाबू। अगली कहानियों के चलते हैं दोस्तों, हमारा अगला कहानी है पांचवा, अजवायर भौजिक बेड़ाइल चेंगा।
इस कहानी को लेखक ने प्रथम पुरुष में लिखा है। इस कहानी में दोस्तों जो लेखक हैं विनोद कुमार, ये अपने मतलब के द्वारा ही लिखा गया है, वो अपने पे कहानी लिखे हैं। लेखक के रिश्तों के भाई मैट्रिक्स पास कर कोर्ट में पेशकार की नौकरी करता है। जो लेखक के रिश्ते के भाई हैं वो मैट्रिक पास कर कोर्ट में पेशकार की नौकरी करते हैं। उसकी पत्नी उज्जड़ मूर्ख बिगड़ेल औरत है। जो उसकी पत्नी है, जो लेखक है उनकी पत्नी है, सो काफ़ी मूर्ख बिगड़ेल औरत है। एक एक कर 10 बच्चे पैदा कर दिए हैं। तो उस लेखक के कितने बच्चे हो गए हैं? तो 10 बच्चे हो गए हैं। पर बच्चों के सही परवरिश की कोई चिंता नहीं है। वह अपने शौक मौज में वह मस्त रहती है। बच्चों को छुट्टा छोड़ दिया गया है। चिलचिलाती धूप में बच्चे आमवारियों से आम चुनने के लिए, बरसात में मछली मारने के लिए भटकते रहते हैं। जो बच्चों पे काफ़ी ध्यान, कोई भी ध्यान उनकी माँ के द्वारा नहीं दिया जाता है। बच्चों को खुला छुट्टा छोड़ दिया गया है। वह धूप में आम चुराने के लिए, बरसात में मछली मारने के लिए भटकते रहते हैं। बच्चों के लाए आम मछली खाकर लेखक की भाभी बड़ी खुश रहती है। जो बच्चों के लाए हुए आम और मछली है, वो लेखक की जो भाभी है वो काफ़ी खुश रहती है, यानी कि जो 10 बच्चों की माँ है वो काफ़ी खुश रहती है। पढ़ाई के लिए शहर में रह रहा लेखक जब गांव आने पर सब देखकर काफ़ी नाराज़ होता है। जब पढ़ाई करके जब बाहर से लेखक गांव आता है तो उसके भाई और भाभी के द्वारा ही जो एक उसके भाभी का व्यवहार और भाई के व्यवहार उस की बच्चों पे भी उसके भाई के द्वारा भी कोई ध्यान नहीं दिया जाता, ये देख के काफ़ी नाराज़ होता है। वह भाभी को समझाता है कि देश दुनिया की बात बताता है, बच्चों के अच्छे भविष्य के लिए शिक्षा के महत्व से अवगत कराता है। जब बाहर से पढ़ाई करके लेखक घर आता है तो वह अपने भाभी को समझाता है कि बच्चों पे ध्यान दिया जाए, उनको पढ़ाया लिखाया जाए, क्या कि वे शिक्षा के महत्व को अपने बताता है कि आज के समय में शिक्षा कितनी ज़रूरी है। भाभी को अपनी गलती का एहसास हो जाता है, रोने लगती है। लेखक से बच्चों को स्कूल में नाम लिखवाने के लिए कहती है और अंततः जो लेखक की भाभी है, यानी कि उनके जो 10 बच्चे हैं, उन बच्चों को स्कूल में नाम लिखवाने के लिए अंततः कहानी के लेखक को आपको नाम लिखवाने के लिए स्कूल में बोलती है। तो ये आपका बेसिकली पांचवा कहानी रहा अजवाइर भौजिक बेड़ाइल चंगा, जिसमें बेसिकली अपने जो लेखक है वे अपने भाभी और भाई के कहानी को लेकर के हमें बताता है कि उसके भाई और भाभी की 10 बच्चे रहते हैं, उसके बच्चों पे कोई ध्यान नहीं दिया जाता है। एक दिन जब बाहर से पढ़ के लेखक घर आता है तो इन सारी बातों को देखता है कि उनके बच्चे कोई भी, उनके जो भतीजे लगेंगे वे कोई भी पढ़ते लिखते नहीं है, इधर उधर सिर्फ भटकते रहते हैं दिन भर। तो ये अपने भाभी को समझाता है कि आज के समय में शिक्षा कितनी ज़रूरी बात है। तब भाभी लास्ट में अंततः समझ कर वह अपने बच्चों को स्कूल में नाम लिखवाने के लिए राज़ी हो जाती है और स्कूल में बच्चों का नाम दाखिला करवा देती है।
तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम इन्हीं पांच कहानियों को देखते हैं। अगली जो पांच कहानियाँ होने वाली है, आपको जो बच गया अगली पांच कहानियाँ हम अगले वीडियो में देखने वाले हैं। काफ़ी वीडियो लंबा हो जाएगा दोस्तों, इसलिए हम इसके पार्ट 2 में इन पांचों कहानियों को आपको बता दूंगा। इस कहानी में मैं दोस्तों दो, इस बुक में आपका सोंध माटी बुक है, इसमें आपका 10 कहानियाँ दिया गया है। उबार, जिनगी डोयानी, धुआ धंधा, माई के लोर और अजवायर भौजिक बेड़ाइल चेंगा, इन पांच कहानियों को हमने इस वीडियो में देखा। अगला जो पांच कहानी बच जाता है आपका दू पहला जोनरा, ओद दीदा, मलकी बहू, भीतर बाहर और हुब, इन पांचों कहानियों को हम इस वीडियो के सोंध माटी बुक वाली वीडियो के अगले पार्ट में देखेंगे। और उसके अगले जो पार्ट आने वाला है दोस्तों, इन दसों कहानियों का mcq आने वाला है कि इन 10 कहानियों से किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। बेसिकली दोस्तों language paper में आप जितना mcq solve करेंगे आपको उतना ही अंदाज़ा आ जाएगा कि आपको बेसिकली इस तरह से चैप्टर में किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट लिख के ज़रूर बताएं दोस्तों कि आपको इस वीडियो में किस तरह के सुधार चाहिए और आगे आपको किस तरह की किन कहानियों और किन बुक के भी आपको एक एक करके language paper के कहानियाँ चाहिए।